नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। इस समय एक सुंदर सी फीमेल हथेली, आप महिला जातिका हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। देखिएगा, हमारी जो ये इंडेक्स की फिंगर होती है, इसके नीचे का जो ये भाग होता है, इसको हम जुपिटर के माउंट कहते हैं, गुरु पर्वत, जुपिटर का माउंट। और ये हमारे हथेली में बैठने वाले प्रथम आचार्य हैं। चाहे हमारी कुंडली हो, चाहे हमारी हथेली हो, दो आचार्य बैठते हैं, दो ऋषि ग्रह बैठते हैं और उनमें से जुपिटर जो होता है ये फर्स्ट होता है, प्रथम आचार्य होते हैं, ठीक है ना। और जो हमारा ये अंगूठा है, इसके नीचे का जो ये सुंदर सा भाग दिखाई दे रहा है, इसको हम वीनस का माउंट कहते हैं। ये हमारी हथेली में बैठने वाले सेकंड आचार्य हैं और ये दैत्य गुरु हैं। दैत्यों के गुरु इनको माना गया है, लेकिन ये भगवान शंकर के परम शिष्य हैं। और आपकी हथेली में जो हमें दिख रहा है, आपके जो इष्ट देव हैं, जो आपके आराध्य देव हैं, वो भी भगवान शिव हैं, ठीक है ना। तो क्या परिणाम निकलेंगे आगे बताऊंगा, लेकिन देखिएगा, जब भी किसी व्यक्ति की हथेली में, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, और चाहे उसका लेफ्ट हैंड हो या राइट हैंड हो या दोनों हो, यहां पर इस प्रकार से दोनों जो ये पर्वत हैं, ये बड़ा सुंदर दिखाई दे, अच्छे दिखाई दे और बलिष्ठ दिखाई दे, जैसे आपका दिखाई दे रहा है, तो कहना ही क्या, ऐसे व्यक्ति का, ऐसे जातक जातिका का चेहरा देखकर ही कोई भी उनकी तरफ आकर्षित हो जाएगा। मुस्कान ऐसे लोगों की जीवन में जबरदस्त रहती है और ऐसे जातक औरों को अपनी तरफ आकर्षित करने वाले होते हैं, ऐसी पर्सनैलिटी के ये मालिक होते हैं। और देखिएगा, जब भी देवगुरु बृहस्पति जुपिटर का माउंट और दैत्य गुरु शुक्र वीनस का माउंट हथेली में बलाबल की स्थिति में हो, मानी इस प्रकार से सुंदर हो, और हथेली की जो रंगत है ये भी इस प्रकार से शानदार हो, तो ऐसे जो लोग होते हैं वो दयावान होते हैं। करुणा का भाव ऐसे लोगों के अंदर होता है और ये लोग प्रेमी होते हैं।
तो इंसानियत के, पर्सनैलिटी के जो सबसे अच्छे गुण हैं, व्यक्तित्व को निखारने वाले, वो आपके अंदर बहुत अच्छे हैं। दूसरा, यहाँ पे अगर देखा जाए आपकी हथेली में, दो तीन चीज़ों को बता के फिर मैं आपके प्रश्नों पे भी आता हूँ। देखिएगा, हमारी हथेली में मणिबंध का जो ये पर्वत होता है, इसको हम मणिबंध का क्षेत्र कहते हैं। जो हमारा शास्त्र है, ज्योतिष शास्त्र, उसमें इसको जो है केतु का पर्वत माना गया है। और केतु खोज करता है, रिसर्च करने वाला ग्रह है और हमारे कलेक्टिव कर्माज को दिखाता है। और ये मोक्ष का कारक है। ये हमेशा व्यक्ति को, चाहे उसकी परेशानियां हों, चाहे उसका जीवन व्यथित हो, तो उसको उन चीज़ों से मुक्ति दिलाता है। और इसका मुख्य काम होता है जीवन में सत्कर्म अगर व्यक्ति करता है तो ये मोक्ष की प्राप्ति करवाता है। लेकिन ये मोक्ष तभी देता है जब आपके कर्म शुद्ध हो। बहुत श्रेष्ठ कर्म व्यक्ति जीवन में करे तो उसको श्री हरि के चरणों में जगह मिलती है और वो मुक्ति की प्राप्ति करता है। पर यहाँ पे मुक्ति की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे हथेली में बनी रेखाओं की बात हो रही है। तो आपकी जो मणिबंध में है, कलाई में है, दो लकीरें दिखाई दे रही है और इसका मतलब है कि आपको अपनी खुद की मेहनत और खुद के परिश्रम से श्रेष्ठ सफलता हासिल होगी। अगर कभी आपने ये सोच लिया कि किसी की मेहरबानी से, किसी के सहयोग से मैं अपने जीवन काल में बहुत आगे बढ़ूंगी, जीवन में तरक्की कर लूंगी, तो ये आपकी गलतफहमी है। आपको अपनी ही मेहनत, अपने ही परिश्रम से बहुत अच्छी सफलता जीवन में मिलेगी। यहाँ पे दो रेखाएं हैं और जहाँ से मस्तिष्क रेखा और जीवन रेखा निकल रही है, यहाँ पे इस प्रकार का sign है। ये बताता है कि इन जातक का जो, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, चाहे आपकी हथेली में भी ये हो तो देख लीजिएगा, जो भी वीडियो देख रहे हैं, इन लोगों का जो प्रारंभिक दौर रहता है वो संघर्षों से भरा रहता है, ठीक है ना। लेकिन इसी संघर्ष के बलबूते आगे चलकर ऐसे लोगों को हर सुख की प्राप्ति होती है, हर सुख का ये लोग भोग करते हैं। ये चीज बहुत अच्छी आपकी हथेली में है, शानदार स्थिति दिखाई दे रही है। एक कदम और बढ़ा के चले तो देखिएगा, ये आपकी हृदय की रेखा है।
यहाँ से आपकी ये मस्तिष्क की रेखा है और यहाँ से ये निकलती हुई आपकी ये जीवन की रेखा है, बहुत शानदार। यहाँ से कट कट कर आगे बढ़ती हुई ये आपकी करियर और धन की रेखा है। इन सबको मिला के अगर देखा जाए तो एक अर्ध विकसित, पूरा विकसित ना हो जो अर्ध विकसित एम आकृति बन रही है। अंग्रेजी का अक्षर जो एम होता है ना, उसकी आकृति बन रही है। ध्यान से देखिएगा, अगर आप हथेली देखना नहीं भी जानते हैं, मैं इस प्रकार से वीडियो बनाता हूं कि जो व्यक्ति नहीं भी जानता है, कुछ भी नहीं जानता है, वो इसको देखकर बहुत कुछ सीख सकता है, अपनी हथेली का विश्लेषण पूरी तरह से कर सकता है। ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिएगा, एम अक्षर का मतलब क्या है कि आपके शरीर के जो पंच तत्व हैं, पंच महाभूत जिनसे शरीर बना हुआ होता है, फाइव एलिमेंट, जो आपके शरीर के शारीरिक चक्र हैं, उसमें भी जो सात मेजर चक्र होते हैं। आपकी पांच ज्ञान इंद्रियां हैं, पांच कर्म इंद्रियां हैं, नौ द्वार है, उसमें भी विशेष ब्रह्मरंध्र, ये बहुत मायने रखता है। और पंचकोश, अन्नकोश वगैरह सब मिला के पंचकोश जो है उनके अनुसार अगर देखा जाए तो आपके जो आराध्य देव हैं, जो इष्ट देव है हथेली के अनुसार और इन चीजों के अनुसार, वो देवादिदेव महादेव हैं। कालों के काल महाकाल हैं, मानी भगवान शंकर आपके आराध्य देव हैं, आपके इष्ट देव हैं। और इस प्रकृति की जो देवी हैं माँ पार्वती, वो आपकी अधिष्ठात्री देवी हैं। निश्चित तौर पे अपने इष्ट को जितना मजबूत करेंगे, अपने पंच तत्वों को जितना पुष्ट करेंगे, उसके द्वारा अपने जो शारीरिक चक्र है वो इस प्रकृति में मौजूद भगवान सूर्य के चक्रों के साथ जितना तालमेल में रखेंगे, यकीन मानेगा आपका जीवन उतना ही दिव्य और उतना ही भव्य हो जाएगा। और जब जीवन दिव्य और भव्य हो जाएगा तो आपको पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि आप कब सफल होंगे, कब आपके जीवन में सारी सुख सुविधाएं मिलेंगी, चमक मिलेगी, ग्लैमर मिलेगा, ये सब पूछने की जरूरत नहीं होगी, आपको स्वतः ही जरूरत के अनुसार मिलने बैठ जाएगा। तो यहाँ पे लेकिन ये डिपेंड करेगा कि आपका अपने आराध्य के प्रति समर्पण किस प्रकार का है, किस रूप का है, ये इसके ऊपर डिपेंड करेगा। अब यहाँ पे एक चीज और देखिएगा, देखिएगा यहाँ पे ये आपकी मिडिल फिंगर है, कहीं ना कहीं सूर्य की तरफ झुकती हुई दिखाई दे रही है। तो प्रैक्टिकल रूप में, क्योंकि ये कर्म को देखता है, भाग्य स्थान इसको कहते हैं और ये शनि का पर्वत है आपकी हथेली में। नौ ग्रह होते हैं। अगर हम बेसिक से अगर चीज़ों को गणना करने बैठ जाएं तो पूरी वीडियो मानी कई घंटे की बन जाएगी, इसलिए मैं संक्षिप्त में लेकिन बहुत अच्छी तरह से समझा रहा हूं आपको। देखिएगा, जब ये उंगली इस प्रकार से झुकती है इसकी तरफ, तो इसको माना जाता है कि व्यक्ति को बहुत ज़्यादा मेहनत और बहुत ज़्यादा परिश्रम करने पर ही चीज़ों में सफलता मिलेगी। कई बार हो सकता है दौड़ा धूपी का काम भी व्यक्ति को करना पड़े, लेकिन सफलता बड़ी मिलेगी। अब यहाँ पे दो चीज़ देखी जाती है, एक तो इसका झुकाव और दूसरा ये किस रूप में खड़ी है। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये एक सही अनुपात में है, न तो ये इन उंगलियों से बहुत छोटी है न बहुत ज़्यादा बड़ी है, लंबी है। इसका मतलब है कि आपकी मानसिक क्षमता बहुत अच्छी रहने वाली है, बहुत शानदार रहने वाली है। और दूसरा देखिएगा, जो हमारा धर्म है, अध्यात्म का ग्रह है, उस पे जो उंगली है इसका झुकाव भी इसी तरह है, इसी तरफ है। इसका मतलब है कि आपकी आध्यात्मिक ताकत भी बहुत अच्छी रहेगी और इस ग्रह का मनी गुरु ग्रह का प्रभाव आपके अंदर ज़्यादा है। आकाश तत्व आपके अंदर बहुत अच्छे रूप में है। जो पांच तत्वों में सबसे बड़ा तत्व होता है उसको हम आकाश तत्व कहते हैं। बाकी चार तत्व उसके अंदर समाहित होते हैं। तो आकाश तत्व आपका बहुत अच्छा है, तो इसके कारण आप अपने जीवन काल में स्वाभिमानी होंगे, विवेक बहुत अच्छा रहेगा और निश्चित तौर पे दूसरों की मदद करने वाले व्यक्ति भी होंगे, बुद्धिमान होंगे और इन सब के कारण भाग्य आपका खूब साथ देने वाला है। ये निश्चित तौर पे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे एक कमी है सबसे बड़ी, सब कुछ होते हुए भी कहीं ना कहीं ये इन चीज़ों में अस्थिरता दे रहा है, उतार चढ़ाव दे रहा है, स्टेबिलिटी नहीं दे पा रहा है। नहीं तो आपको सोचने की जरूरत नहीं पड़ती। अगर ये चीज़ ऐसी ही रही तो लाख प्रयास कर लो, आपको चीज़ों में अस्थायित्व की प्राप्ति नहीं होगी, स्टेबिलिटी नहीं मिलेगी। जीवन में संघर्ष भी रहेगा, उतार चढ़ाव भी रहेगा और कभी-कभी अस्थिरता का भी बहुत ज़्यादा सामना करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो इस चीज़ को ठीक कैसे करें ये भी मैं आपको दूंगा, लेकिन पहले उस चीज़ को बताते हैं कि क्या कमी है, ठीक है ना। आपने पूछा था सफलता कब तक मिलेगी, देखिएगा इस चीज को ठीक करते ही आपको सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी बड़े रूप की, ठीक है ना। और इसको कैसे ठीक करना है, उपाय तो मैं दूंगा, लेकिन करना आपने है। यहाँ पे देखेंगे तो लगातार आपकी हथेली में इस प्रकार की चीजें दिखाई दे रही हैं, सभी लकीरों को काटती हुई कुछ नाड़ी रेखाएं, और उसके साथ साथ देखेंगे तो आपकी हथेली में यहाँ पर जाल भी बन रहा है। ये सबसे नेगेटिव चीजें होती हैं हथेली की, इनको अच्छा नहीं माना जाता है। सबसे पहला ये प्रभाव देते हैं आपके मन पर, आपके मस्तिष्क पे। कहीं ना कहीं जीवन उलझन में रहता है, ये उलझन की स्थिति को क्रिएट करती है। ये आपको हमेशा दुविधा में डालती है, ये आपको कंफ्यूजन में रखती है, और जो आपकी निर्णय लेने की ताकत होती है उसको ये छीण करती है। व्यक्ति तय नहीं कर पाता है किस तरफ जाना चाहिए और वास्तव में करना क्या चाहिए, ठीक है ना। दूसरा इसका प्रभाव पड़ता है आपकी आर्थिक सेहत पे। आर्थिक रूप से आप कहीं ना कहीं बीमारों अवस्था में आते हैं, आर्थिक रूप से आपको ये कमजोर करती है। तीसरा इसका प्रभाव पड़ता है आपके रिश्तों पे, खासकर दाम्पत्य जीवन का रिश्ता, परिवार का रिश्ता और कुटुंब का रिश्ता। इन रिश्तों का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियां आ जाती हैं। व्यक्ति को चरम सुख का भोग उस प्रकार से नहीं मिल पाता है, ठीक है ना। और चौथा इसका प्रभाव पड़ता है आपके स्वास्थ्य पर, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, उसमें विकार आने की संभावनाएं ज़्यादा रहती हैं। और पांचवा और सबसे बड़ा प्रभाव इसका पड़ता है आपकी डेवलपमेंट पे, आपकी प्रोग्रेस पे। आपका जो सफलता का स्तर हो जाना चाहिए था, वो सफलता का स्तर कहीं ना कहीं माइनस की तरफ जाने बैठ जाता है। मनी मनुष्य जीवन का जो नींव है, ये चीजें उसकी जड़ों को खोखली करता है और फिर धीरे धीरे ये मनुष्य को अपनी आगोश में दबा लेता है और जीवन को महत्वविहीन कर लेता है। तो सफलता आपको तभी मिलेगी जब आप अपने अंदर से इस नेगेटिव ऊर्जा को खत्म करेंगे। अब ये कैसे खत्म करते हैं देखिएगा। इसके लिए एक वनस्पति स्नान होता है, एक प्रकार की छोटी सी प्रक्रिया है वनस्पति स्नान की, उसको जरूर कीजिएगा। और वनस्पति स्नान के साथ साथ दो क्रियाएं करनी बहुत जरूरी है, लेकिन उसी रूप में करना है जिस रूप में मैं दूंगा।
उसमें एडिशनल कुछ नहीं करना है, ठीक है ना। एक तो दिव्य सूर्य क्रिया और एक दिव्य योग ध्यान क्रिया, ये तीन चीजें यदि आपने कर ली तो निश्चित तौर पे आप कुछ ही समय, वैसे तो ढाई वर्षों तक ये जबरदस्त रूप में है, एकदम चमत्कार नहीं होगा, ये मैं पहले ही कह लेता हूँ, ठीक है ना। आपको पसंद नहीं आए तो आप किसी और को अपनी कुंडली या हथेली दिखा सकते हैं और उनसे उपाय ले सकते हैं, कोई दो राय नहीं है, आप स्वतंत्र हैं। लेकिन यकीन मानिएगा ये ढाई वर्षों से पहले बहुत बड़ा चमत्कार नहीं देगा, देगा लेकिन बहुत बड़ा नहीं। तो जितना जल्दी हो सके इस चीज को अगर ठीक करें तो व्यक्ति को जल्दी से सफलता मिलनी शुरू हो जाती है। तो दिव्य सूर्य क्रिया, दिव्य योग ध्यान क्रिया और वनस्पति स्नान आप कर लें और धीरे-धीरे आप देखेंगे आपको सफलता बेहतरीन मिलने बैठ जाएगी। विशेषकर आपने व्यापार में पूछा है तो व्यापार में देखिएगा आपकी जीवन की रेखा से निकलती हुई एक व्यापार की शानदार लकीर आगे बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। बहुत शानदार रेखा, बुद्ध रेखा इसको कहते हैं, स्वास्थ्य रेखा इसको कहते हैं और इसको व्यापार की लकीर भी कहते हैं। इस लकीर का होने का मतलब है कि व्यक्ति की आयु बहुत अच्छी रहेगी, एक। दूसरा, आपको अपने जीवन काल में सफलता निश्चित तौर पे मिलेगी। तीसरा, व्यवसाय कर रहे होंगे तो व्यवसाय में निश्चित ही बड़ी तरक्की को ये दिखा रही है और विशेषकर बोलने के ढंग के कारण भी आप अपने जीवन काल में अच्छा खासा धन कमाएँगे। लेकिन धीरे-धीरे एक कमी भी इस रेखा में होती है। व्यक्ति अपना डाइजेस्टिव सिस्टम का ध्यान नहीं रखता है और धीरे-धीरे ये पेट के रोग व्यक्ति को परेशान करने लग जाते हैं। तो आपको अपने डाइजेस्टिव सिस्टम का विशेष ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक। अब यहाँ पे दूसरा आपका मुख्य प्रश्न था राजनीति से संबंधित। देखिएगा, राजनीति के लिए चार ग्रह हथेली में पुष्ट और सुंदर होना बहुत जरूरी होता है, तब बड़ी सफलता मिलती है। सबसे पहला होता है आपका बृहस्पति, और यहाँ पे देखेंगे तो आपका बृहस्पति बहुत सुंदर है, मैंने शुरू में कहा था, तो निश्चित तौर पे श्रेष्ठ जाति का है, जीवन में स्वयं उन्नति करेंगी और जो आपसे जुड़ेगा या आपके संसर्ग में आएगा उसे भी आप उन्नति करने में सहायता करेंगी, सहयोगी बन के रहेगी, लेकिन स्वाभिमानी होंगी, विद्वान होंगी, न्यायप्रिय रहेंगी, विशेषकर अपनी बातों का निर्वहन करने वाला व्यक्तित्व रहेगा। और देखा जाए तो धार्मिक भावनाएँ भी बड़ी मात्रा में आपके अंदर देखने को मिलेगी। देखिएगा, जब भी बृहस्पति किसी भी व्यक्ति का इस प्रकार के सुंदर और पुष्ट होता है ना, तो ऐसा व्यक्ति नॉलेजेबल होता है, आत्मज्ञानी होता है, जीवन में बहुत सारा सम्मान ऐसे लोगों को मिलता है। और विशेषकर शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है, कानून का क्षेत्र है और राजनीति का क्षेत्र है, इन क्षेत्रों में ऐसे लोग सफल होते हैं। तो यहाँ पे बृहस्पति बहुत अच्छा है, राजनीति के लिए शानदार है, प्रयत्न करें आपको सफलता मिलेगी। अब दूसरा ग्रह है आपका मंगल। यहाँ पे देखेंगे आप, आपके दोनों मंगल बहुत अच्छे हैं। तो राजनीति के लिए जो चाहिए मानी पराक्रम, तो आपके अंदर पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव रहेगा और कोई भी आपसे मिलेगा तो वो भी कंफर्टेबल फील करेगा। तो औज आपका बहुत अच्छा है, ये चीजें अच्छी दिखाई दे रही है। उसके अलावा देखेंगे तो धीरे-धीरे एक लाइन भी मंगल पे विकसित हो रही है, जिसको हम कहते हैं मंगल की रेखा। जैसे ये साफ सुथरी दिखाई देने लगे, तब से ये समझ लीजिएगा कि आपका भाग्य उदय होने वाला है, आपका कोई काम नहीं रुकेगा, कहीं ना कहीं से व्यवस्थाएँ हो जाएँगी, आपका काम चल जाएगा। दूसरी बात, ये जितनी पुष्ट और प्रबल होती जाएगी, जितनी अच्छी होती जाएगी, आपको दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलता जाएगा और जीवन में भगवान की भी बहुत अच्छी कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। दूसरा, ये इंगित कर रहा है आप में बहुत अच्छी प्रतिभा है, तीव्र बुद्धि की आप मालकिन हैं, आपके अंदर सोचने और समझने की जो ताकत है वो बहुत अच्छी है और ऐसा भी व्यक्तित्व आपका उभर कर आ रहा है कि जीवन काल में कोई भी निर्णय ले, लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य रखेंगे। दूसरा, आपका व्यक्तित्व भी अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली रहेगा, ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है। तो आपका मंगल भी राजनीति के लिए बहुत अच्छा है। तीसरा ग्रह होता है सूर्य, क्योंकि सूर्य सरकार का कारक होता है, औषधि का कारक होता है, पिता का कारक होता है, प्रसिद्धि का कारक होता है। और आपका अगर हम सूर्य देखें तो सूर्य भी आपका बहुत अच्छा है, प्रसिद्धि वाली लकीर भी शानदार है। तो सूर्य जब अच्छा होता है, प्रसिद्धि वाली लाइन होती है, तो निश्चित तौर पे व्यक्ति राजनीति में सफलता की स्थिति को प्राप्त करता है। अब चौथा होता है आपका चंद्रमा। यहाँ पे चंद्रमा पे अगर हल्के रूप में देखें तो मछली दिखाई दे रही है। मनी क्रिएटिव बहुत ज़्यादा रहेंगे। आर्ट है, कल्चर है, इन चीज़ों में भी धीरे धीरे आपको सफलता मिलेगी और यात्राएँ बहुत अच्छे करेंगे आप। दूसरी बात है आपका ये इसके कारण, मछली के कारण आपका चंद्रमा भी अच्छा रहेगा तो मानसिक रूप से आगे चलकर बहुत मजबूती आ रही है, कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा रहने वाला है। शरीर में नेगेटिव ऊर्जा के कारण कितनी भी समस्या रहे लेकिन इसके कारण फिर भी मन मजबूत रहेगा। और चंद्रमा जितना अच्छा मजबूत होते जाएगा आपका पाचन तंत्र भी मोटे तौर पर ठीक रहने बैठ जाएगा, शरीर का हार्मोनल सिस्टम भी बढ़िया हो जाएगा। और चंद्रमा जितना अच्छा रहेगा आप क्रिएटिव रहेंगे, माँ होंगी तो माँ का सुख मिलेगा, सकारात्मक सोच रहेगी और छल कपट से दूर रहेंगे। तो राजनीति के लिए ये ग्रह भी आपका बहुत अच्छा है, निश्चित तौर पे आपको सफलता मिलनी है। लेकिन यहाँ पे भी एक नेगेटिव पॉइंट है और वो सबसे बड़ा है। ये पॉइंट रहा तो आप इस चीज में कितनी भी मेहनत कर लो आपको सफल नहीं होने देगी ये चीज। और ये चीज है आपके अंदर ये नेगेटिव ऊर्जा। जब तक इसका प्रभाव रहेगा आपके पास कितना भी कुछ है लेकिन सफलता आप नहीं देख पाएँगे, ये निश्चित है। तो इसको ठीक करना है आपने, ठीक है। तो ये चीजें आपके सवाल भी थे, आपकी हथेली का विश्लेषण भी था। कुछ आगे बढ़ते हैं, हमने देखिएगा ये उंगली और ये उंगली देखें तो यहाँ पे लगभग बराबर है और ये हल्की बड़ी है, तो ये बोल रही है कि आपको यश जरूर मिलेगा। ये यही बताती है इतनी हल्की बड़ी होने का मतलब। यहाँ पे गैप है। जब जब आपकी कुंडली में शनि साढ़े साती में होंगे, ढैया में होंगे या बकरी अवस्था में होंगे, तब तब आपको इसका प्रभाव देखने को ज्यादा मिलेगा जीवन में। धन कमाने की ललक जबरदस्त रहेगी, लेकिन धन के प्रबंधन में, धन के मैनेजमेंट में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ी कमी रहेगी। यहाँ तक नाखून बढ़ाएं तो इसका फायदा आपको बहुत अच्छा मिलेगा।
एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व रहेगा। यहाँ पे देखेंगे भावुकता बहुत अच्छी रहने वाली है, दयालुता बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ रही है वैसे वैसे महत्वाकांक्षाएं बढ़ रही है, आगे बढ़ने की सोच हावी होती हुई दिखाई दे रही है और इच्छा भी एक टॉप लेवल तक पहुंचने की बन रही है। और इसके लिए एन केन प्रकारेण जो भी आपसे हो जाए आप उसको करेंगे, ये भी दिखाई दे रहा है। मस्तिष्क रेखा आपका सुंदर बौद्धिक स्तर को बता रहा है और यहाँ पे दो लंबी और हवाई यात्राओं को भी दिखा रहा है। अगर आप कर सकते हैं तो मौका मिलेगा और एक से ज़्यादा क्षेत्रों से अर्थोपार्जन करने का प्रयास आपके द्वारा हो रहा है। लेकिन इसको बहुत सारी रेखाएं काट रही हैं तो ऐसी स्थिति में हथेली में धन टिकता नहीं है। यहाँ पे देखेंगे तो इस तरह से जीवन रेखा दिखाई दे रही है जो परिवार के प्रति बिल्कुल समर्पण की भावना दिखा रही है। यहाँ पे इस प्रकार से रेखाएं बनती हुई दिख रही हैं। अगर आप ध्यान से देखेंगे ये इस प्रकार से बताती हुई दिखाई दे रही है। ये बहुत अच्छा है। ये आपको अध्यात्म के प्रति रुझान को दिखा रहा है, यात्राओं को दिखा रहा है। और भाग्य जब उदय होगा तो चाहे रिसर्च का क्षेत्र है, चाहे ज्ञान का क्षेत्र है, चाहे धर्म का क्षेत्र है, इसमें बहुत आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे ये रेखा भी बहुत शानदार है, आपको इसका फायदा बहुत अच्छा रूप में मिलेगा। यहाँ पे देखेंगे तो ये रेखा भी स्पष्ट दिखाई दे रही है जो बता रहा है कि धैर्यवान व्यक्तित्व रहेगा, क्रिएटिविटी बहुत अच्छी रहेगी, इसका लाभ मिलेगा। लेकिन करियर और धन की रेखा यहाँ पे जो अस्थायित्व तो होना चाहिए उसमें कमी दिखाई दे रही है। लेकिन अड़तालीसवें वर्ष से लेके चीजें बेहतर होनी शुरू हो जाएंगी। छप्पनवें वर्ष के बाद भाग्योदय दोबारा आ रहा है, लेकिन अट्ठावन से साठ के बीच में शनि थोड़ा प्रॉब्लम दे सकता है, चाहे विशेषकर शारीरिक रूप में या धन की हानि या व्यापार की हानि करा सकता है। तो उन दिनों शनि का विशेष ध्यान रखें तो चीजें बेहतर स्थिति में आएंगी। अब यहाँ पे देखिएगा आपका शनि अभी बहुत अच्छा है, शानदार है। बुध भी आपका बहुत अच्छी स्थिति में है, आपका शुक्र भी शानदार स्थिति में है, घूमने फिरने के बहुत ज़्यादा शौकीन रहेंगे। शुक्र बहुत अच्छा सुख देने के भाव में है। सभी चीज़ें मैंने देख ली हैं, उपाय मैं विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ, आप करने की कोशिश करें, निश्चित तौर पे बहुत अच्छा फायदा आपको मिलेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।